गुजरात के लोगप्रियम मुख्मिंत्री, स्रीमान बुपेंद्र भाई पतेल, केमिनेट में मेरे साथी, संसद में मेरे सहियोगी, और गुजरात प्रदेश भारतिय जनता पार्टी के अध्यक्षर, स्रीमान स्वियार पार्टील, और देश के कौने कौने से जुड़े, सभी गवर्नर स्री, आदर्निय मुख्मंत्री गाण, सांसद गाण, विधाय गाण, मंत्री गाण, और मैं स्क्रीन पर देख रहा हूं मेरे सामने, साथ सो से जानदा स्थान पर, वहां के सांसद के नित्तुत्व में, इतना बड़ा कारकम कभी नहीं हुआ होगा, सो साल में पहली बार हुआ ये कारकम होगा, मैं रेलिवे को भी इस भव्य आयुजन के लिए बहुत-बहुत बधाई देता हूं, विक्सीद भारत के लिए हो रहे, नव निर्माण का लगातार विस्तार हो रहा है, देश के कोने कोने में, परियोजनाओं का लोकारपन हो रहा है, नई योजनाएं शुरू हो रही है, अगर मैं साल दो हजार चौबिस की ही बात करूँ, दो हजार चौबिस आने मुश्किल से भी 75 दिन हुए है, दो हजार चौबिस के, इन करीब-करीब 75 दिन में 11 लाग करोड रुपी से जादा की परियोजनाओं का, लोकारपण और सिलान्यास हो चुका है, और अगर मैं पिछले दस बारव दिन की बात करूँ, पिछले दस बारव दिन में ही साथ लाग करोड रुपे से जादा की परियोजनाओं का, लोकारपण और सिलान्यास हुआ है, आज भी विक्सीद भारत की दिशा में बेश ने बहुत बड़ा कदब उठाया, इस कारकम में अभी हाँ एक लाख करोड रुपे से जादा की परियोजनाओं का, और लोकारपण और सिलान्यास हुआ है, और आप देखिए, आज 85,000 करोड रुपे, पच्चाती हजार करोड रुपे से अधिक से, सिर्फ और सिर्फ रेलिवे के प्रोजेस्ट देश को मिले हैं, और इसके उपरां समय का अभाव रहता है मुझे, विकास में मैं गती को धिमी नहीं होने देना चाहता, और इसलाज रेलिवे के ही कारकम में एक और कारकम जूड गया है, पेट्रोलियम वालों का, और दहेज में, गुजरात में दहेज में, बीस हजार करोड रुपे से दिक की लागत से बनने वाले, पेट्रो केमिकल परिस्का परिसर का भी सलान्यास हुआ है, और ये प्रोजेक हाइड्रोजन उत्पादन के साथ साथ देश में पॉली प्रप्लिन की दिमान को पूरा करने में अहम भूमी का निभाने वाला है, आज ही गुजरात और महराष्ट में एक्ताम मौल्स का भी सलान्यास हुआ है, ये एक्ताम मौल्स भारत के सम्रुद्य कुट्रुद्योग हमारे हस्त जिल्प हमारा वोकल फॉर लोकल का जो मिशन है, उसको देश के कोने कोने तक ले जाने में सहायक होगा, और उसमें एक भारत स्रेश्ट भारत की नीव को भी मजबूत होते हम देखेंगे, मैं इन परियोजनाओं के लिए देश्वाच्यों को बढ़ाई देता हूँ, और मैं मेरे नवजवान साथियों से कहना चाहता हूँ, भारत एक युवाद देश है, बहुत बड़ी मातादाद में युवा रहते हैं देश में, मैं खास तौरप मेरे युवाद साथियों से कहना चाहता हूँ, आज जो लोकारपन हुआ है, वो आपके वर्तमान के लिए है, और आज जो सिलान्याद हुआ है, वो आपके उजवल भविश की गारिंटी लेकर के आया है, साथियों, आज जादी के बात की सरकारों ने राजनितिक स्वार्थ को जिस तर प्रात्पिक्ता दी, और उसकी बहुत बड़ी शिकार भारतिय रेल रही है, आप पिछले 2014 के पहले के 25-30 रेल बिजेट देख लीजिए, रेल मंत्री देश की पार्लामेंट में क्या बोलते थे, हमारी फलानी ट्रेन का महाँ स्टॉपेज देजेंगे, वहाँ हम डिबेच छे है तो आठ कर देंगे, याने रेलेवे और मैं देख रहा था पार्लामेंट में भी धब धब तालिया बचती थी, याने यही सोच रही थी कि स्टॉपेज मिला गे नहीं मिला, ट्रेन वहाँ तक आती है, मेरे स्टेशन तक आगे बढ़ी कि नहीं बढ़ी, देखे, 21 वी सदी में यही सोच रही होती, तो देश का क्या होता है, और मैंने पहला काम किया, रेल को अलग बजेट से निकाल करके भारत सरकार के बजेट में डाल दिया, और उसके कान आज भारत सरकार के बजेट के पैसे रेलेवे के विकास के लिए लगने लगे पिछने दिनों देखा है इन दसकों में समय की पाबंदी ऑपने हालत देखा है दे ट्रेन टेशन पर में लोग ये निखने जा जाते हैं जैकिस प्लेट्परम पर कोंसे टेन अfa लोगे जेखते हैं कितनी लेट है दो यह कान कमरे को घर से कौकि उसा माय मोफड तो सा नहीं स्टेशन पर जाकर के देखना वे कितनी लेट है रिष्टेदारों को कहते भी रुके रहो पता नहीं ट्रेन कव आएगी वरना घर वापिस जा करके फिर आएंगे यह रहता पहां स्वच्छता की समस्चे आशुरक्षा साउलियत हर कीच पैसंजर के नसीब पर छोड़ दी गई थी 2014 में देश में आज से दस साल पहले नौर्स इसके छे राज्यों ऐसे थे जहां की राजधानी हमारे देश की रेलवे से नहीं जुड़ी थी 2014 में देश में दस हजार से ज्यादा ऐसे रेल फाटक थे दस हजार से ज्यादा जहां कोई व्यक्ति नहीं था लगातार एक्सिडेंट होते थे और उसके कारण हमारे होनहार बच्चों को नवजमानों को हमें खोना पड़ता था 2014 में देश में सिरफ 35% रेल लाइनों का इलेक्रिफिकेशन हुआ था पहले की सरकारों की रिए रेल लाइनों का दोहली करण भी उनकी प्राथ्मिक्ता में नहीं था इस परिस्तिति में हर पल कौन मुसीबते जेल रहा था कौन परोसानियों पीसा जाता था हमारे देश का सामान ने मान भी मद्यंबर का परिवार भारत का छोटा किशान भारत के छोटे उद्यमी आप याद करिए रेलिवे रिजर्वेशन उसकी भी क्या हाल था लंबी लंबी लाइने दलाली कमिशन गंटों का इंतजार लोगों ने भी सोच लिया था कि अब ये हालत कभी नहीं है तो आमने माना सब्सक्राइब कर दो चार घंटे सफर करनी कर लेंगे चिला उमर यहीं जिन्गी हो गई ती और मैंने तो मेरी जिन्गी ही रेल की पट्री पर शुरू की है इंदे मुझे भली पाती है रेलिवे का क्या हाल था साथियों भारतिय रेल को उस नर्ग जैसे स्थिति से बार निकालने के लिए जो इच्छा शक्ति चाहिए थी वो इच्छा शक्ति हमारी सरकार ने दिखाई है अब रेलिवे का अभिकास सरकार की सरवोच्च प्राफिक्ताओं में से एक है हमने दस वर्सों में आउस्सत रेल बजेट को 2014 से पहले के कुर्णा में 6 गुना ज़्यादा बनाया है और मैं आज देश को ये गारंटी दे रहा हूं कि अगले 5 साल में वो भारतिय रेल का ऐसा कार्य कल्प होते देखेंगे जिसके उन्होंने कल्पना भी नहीं की होगी आज का ये दिन इसी इच्छा सक्ति का जीता जाक्ता सबूत है देश का नवजवान तय करेगा उसको कैसा देश चाहिए कैसी रेल चाहिए ये दस साल का काम अभी तो ट्रेलर है मुझे तो और आगे जाना है आज गुजरात महाराट यूपी उत्रागन करनाटक तमेलाडू दिल्ली एंपी तेलंगन आंत्रप्रदेश बियार जारकन पत्रिमंगार उडिसा इतने रज्यों में बंदे भारत ट्रेनें मिल चुकी है जी और इसी के साथ ही देश में बंदे भारत ट्रेन की सेवाओं का शतक भी लग गया है बंदे भारत ट्रेनों का नेटवर्क अब देश के 250 से अधित जीलों तक पहुँच चुका है जन्भावनाओं का सम्मान करते हुए सरकार वंदे भारत ट्रेनों का रूट भी लगातार बढ़ा रही है अमदाबाद जामनगर वंदे भारत ट्रेन अब ध्वारिका तक जाएगी और मैं तो अभी इभी द्वारिका में जाकर के डूपकी लगा क्या आया हूँ अजमेर दिल्ली सराय रुहिला वंदे भारत एक्सप्रेस अब चंडी घट तक जाएगी गोरकपूर लखनव वंदे भारत एक्सप्रेस अब प्रयाग राज तक जाएगी और इस बार तो कुम का मेला होने वाला है तो उसका महतो और बढ़ जाएगा तिरुआ नंत्पुरम कांसर गोर मंदे भारत एक्सप्रेस मंगलूरू तक विस्तार किया गया है साथियों हम दुनिया भर में कहीं भी देखें जो देश सम्रुत हुए अवद्योगी ग्रुप से सक्षम हुए उनमें रेलिवे की बहुत बड़ी भूमिका रही है इसलिए रेलिवे का काया कल्प भी विच्सीद भारत की गारंटी है आज रेलिवे में अभुतपुर्व गती से रिफार्म हो रहे है तेज गती से नए रेल्वे ट्रेक्स का डिरमान तेरा सो से जाधा रेल्वे स्टेशनों का आदुनिक रानओं बंदे भारत नमो भारत अमरित भारत जैसी नेक्स जनरेशन ट्रेइन आदुनिक रेलवे इंजीन और कोच फेक्टरियां ये सब 21 वी सदी की भारतिय रेल की तस्वीर बदल रही है सासियों गती शक्ति कार्गो टर्मिनल पॉलिसी के तहट कार्गो टर्मिनल के निर्बान में गती लाई जा रही है इससे कार्गो टर्मिनल बनने की गती तेज हुई है लैंड लीजिंग पॉलिसी को और सरल किया गया है लैंड लीजिंग प्रक्रिया को भी ऑनलाइन किया है इससे काम अप में पारदर्सित आई है देश के ट्रांस्पोर्टेशन सेक्टर को मजबूती देने के लिए रेल्वे मंत्राले के तहट गती शक्ती विश्व विद्धारे की स्थापना भी की गई है हम निरंतर भारतिय रेल को आधुनिक बनाने और देश के कोने को रेल से जुड़ने में जुटे हुए हम रेल्वे से नेटवर्ग से मानव रहित फाटक समापत करके ऑटोमेटिक सिगनलिंग सिस्टिम लगा रहे है हम रेल्वे के शत्फतिशत इलेक्रिफिकेशन की तरफ बढ़ रहे हैं हम सावर उर्जा से चलने वाले स्टेशन बना रहे हैं हम स्टेशन पर सस्ती दवा वाले जन आउसदी केंद्र बना रहे हैं और साथियों ये ट्रेने ये पट्रियां ये स्टेशन ही नहीं बन रहे हैं बलके इनसे मेड इन इंडिया का एक पूरा एको सिस्टिम बन रहा है देश में बने लोको मोटीव हो या ट्रेन के डिब्बे हो भारत से स्रिलंका मोजांबिक सेनेगल म्यानमार सुडान जैसे देशों तक हमारे ये प्रोड़क्ट एक्स्पोर्ट किये जा रहे हैं भारत में बनी सेमी हाइश्पीट ट्रेनों की डिबान दुनिया में बढ़ेगी तो कितने ही नए कार खाने यहां लगेंगे रेलवे में हो रहे ये सारे प्रयांस रेलवे का ये काया कल्प नए निवेश और निवेश से नए रोजगार की भी गारंटी दे रहा है साथियों हमारे इन प्रयासों को कुछ लोग चुनावी चस्पे से देखने की कोशिच करते हैं हमारे लिए ये विकासकारिय सरकार बना हैं ये विकासकारिय सिर्प देश बनाने का मिशन है पहले की पीडियों ने जो कुछ भुगता वो हमारे नवजवानों और उनके बच्चों को नहीं भुगतना पड़ेगा ये मोदी की गारंटी है साथियों भाजपा के दस वर्ष के विकासकार के एक और उधारण पूर्वी और पस्ति में डेडिकेटेट फ्रेट कोरिडोर भी है दसकों से ये डिमांड की जा रही थी कि माल गाडियों के लिए अलग ट्रैक होना चाहिए ऐसा होता तो माल गाडिया और प्रेशंट्रेट ट्रेंड दोनों की स्पीर बढ़ती ये खेती उद्योग एक्सपोर्ट व्यापार कारोबार हार काम के लिए ये तेजी लान्या बहुत जरूरी था लेकिन कॉंगरिस के राज में ये प्रोजेक लटकता रहा बटकता रहा अटकता रहा बीते दस वर्सों में पूर्वा और पस्चीम के समुद्री टड को जोडने वाला ये फ्रेट कोरिडोर करीब करीब पुरा हो चुका है आज करीब साड़े छैसो किलुम्टर फ्रेट कोरिडोर का लोकारपन हुआ है अमदाबाद में यह भी आप देख रहे हैं आप्रेशन कंट्रोल सेंटर का लोकारपन हुआ है सरकार के प्रयासों से अब इस कोरिडोर पर माल गाड़ी की स्पीड दो गुना से अधिक हो गई है इन कोरिडोर पर अभी के मुकाबले बड़े वैगन को चलने की शमता है जिन में हम अधिक सामान ले जा सकते हैं पूरे फ्रेट कोरिडोर पर अब इंडस्ट्रियल कोरिडोर भी विक्सित किये जा रहे हैं आज अने स्थामों पर रेल्वे गूट्सेड गति शक्ती मुल्टि मोडल कार्गो टर्मिनल डिजिटल नियंत्रन स्टेशन रेल्वे वर्क्षोप रेल्वे लोकोशेड रेल्वे डिपो का भी लोकारपन आज हुआ है इसका भी बहुत सकारात्मक्प्रभाव माल डुलाई पर पढ़ने ही वाला है साथियों भारतिय रेल को हम आत्मंदिर भर भारत का भी एक नया माध्यम बना रहे हैं मैं वोकल फोर लोकल का प्रचारक हूं तो भारतेये रेल वोकल फोर लोकल का एक ससकत माध्यम है हमारे विश्व कर्मा साथियों, हमारे कारीगरों, सिल्पकारों, महला स्वायम समोग के स्तानी उत्पाद अब स्टेशन पर भीकेंगे अभी तक रेलवे स्टेशनों पर बन स्टेशन वर्ड प्रोड़क के पंदरा सो स्टॉल खुल चुके हैं इसका लाप हमारे हजारों गरीब भाई बहनों को हो रहा है साथ्यों मुझे खुशी है कि भारतीय रेलवे आज विरासद भी विकास भी इस मंत्र को साकार करते हुए छेत्रिय संस्कृति और आस्था से जुड़िये प्रयाटन को भी बढ़ावा दे रही है आज देश में रामाएंड सरकीट गुरु कुरुपा सरकीट जैन यात्राप और भारत गवर्व ट्रेने चल रही है यही नहीं आस्था स्पेशल ट्रेन तो देश के कोने से स्री राम भक्तों को अयोग्द्या तक ले जा रही है अब तक करीब तीन सो पचाथ आश्ठा ट्रेने चली है और इनके मादम से साड़े चार लाज से जादा सरधालों ने अयोध्धा में राम लला के दर्शन किये साथियों भारतिय रेल आधुनिक्ता की रप्तार पर ऐसे ही तेजी से आगे बढ़ेती रहेगी और ये मोदी की गारंटी है सभी दास्वांचियों के सयोग से विकास का ये उत्सव भी निरंतर जाने रहेगा एक बार फिर मैं सभी मुक्यमंतियों का गवर्नर सी का और इन साथ सोथ अधिक सान पर जो इतनी बड़ी तादार में लोग बैठे हैं कारकम में आये हैं और स्मय नौ साथे नौ बज़े कारकम करना को सरल काम नहीं है लेकिन देश का जन्द माऩस विकास के साथ जुड़ गया है और इसलिए ये नजारा देखने को मिल रहा है जो इतनी बड़ी तादार में आज आये हैं इसकारकम में सरीव कुए साथ सो जैदिक जीलों में ये विकास के नई लहर उनको अनुभव हो रही है मैं आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और मैं आप सब की बिदाय लेता हूं नमस्कार